हेलो दोस्तों आज की कहानी सुरू करते हैं अभी रात के दस बच चुके थे और मैं सब के खाना खाने के बाद सिंक में रखे हुए जूटे बरतन साफ कर रही थी तभी अचानक से तेज बारिस हो गई मुझे अचानक ही ध्यान आया कि अरे आज तो मैं चट पर से कपड़े ही नहीं लाई हूँ मैंने बरतन दोना छोड़ दिया और जल्दी से अपने हाथ पोचे और चट की सीडिया चड़ते हुए चट पर चली गई मैंने जल्दी से सभी कपड़े समेट और चट पर ही बने हुए एक कमरे में उन कपड़ों को रखने के लिए गई तभी मुझे लगा कि मेरी नंद इस अंधेरे कमरे में किस से बात कर रही है उस रूम की लाइट भी ओफ थी बारिश की वज़े से जो कपड़े गिले हो गए थे मुझे उन्हें फैलाना था इसलिए मैंने लाइट ओन कर दी लाइट ओन करते ही जब उसने अचानक से पीछे मुड़ कर देखा तो उसे लगा कि जैसे उसकी चोरी पकड़ी गई मैंने उससे पूछा सवरा तुम इस वक्त चत पर क्या कर रही हो उसने बोला कुछ नहीं बावी मेरे दोस्त का फोन था बारिश की वज़े से नीचे नेटवर्क नहीं मिल रहा था इसलिए मैं यहां आकर बात कर रही हो उसने नज़र चुराते हुए और घबराते हुए बोला मैंने उस वक्त उसकी बातों पर ध्यान नहीं दिया चार दिन बाद ही मेरे देवर सूरज की शादी थी घर में कोई भी शादी के लिए तयार नहीं था क्योंकि लड़की हमारी जात विरादरी की नहीं थी वह उसी कोलिज में पढ़ती थी जहां सूरज और सवरा दोनों पढ़ते थे सूरज को वह लड़की बहुत पसंद थी और दोनों पिछले एक साल से एक दूसरे को जानते थे उसकी लाग कोशिश के बाद भी सास ससूर और स्वम मेरे पती इस रिष्टे के लिए इनकार कर रहे थे जब सूरज को लगा कि घर में कोई भी उसकी बात नहीं मान रहा है तो उसने धमकी दे कि अगर उसकी शादी सीमा से नहीं तै हुई तो वै घर छोड़ कर चला जाएगा मेरे सास ससूर ने सोचा जवान लड़का है कहीं सचमुच घर छोड़ कर ना चला जाए इसलिए मजबूरन उन्हें अपने बेटे की बात माननी पड़ी हम सभी मिलकर एक दिन लड़की को देखने गई है वै बहुत ही खूबसूरत है उससे बाचित करने के बाद मेरा मन भी गदगद हो गया जल्द ही वै हमारे घर पर मेरी देवराने बन कर आ गई वै आई तो मैंने देखा उसके पास एक सूटकेस है इसके अलावा दो बड़े बड़े पुराने से थेले भी है मुझे लगा कि शादी के बाद तो सभी लड़किया नए सामान लेकर माईके से आती है यह पुराने दो थेले लेकर क्यों आई है मेरे घर का नोकर उन थेलों को भी अपने हाथ में थाम रखा था मैंने बोला मुझे दो में रख देती हूँ तब ही मेरी देवराने उसे अपने हाथ में ले लेती है और बोलती है दीदी आप रहने दीजिये मैं खुद ही रख देती हूँ उसका इस तरह से बोलना मुझे थोड़ा अजीब लगा मैं सोच रही थी कि क्या मैं इसके थेले को लेकर भाग जाऊंगी मैं इन पुराने सड़े हुए थेलो का क्या करूंगी जो वह ऐसा वैवार कर रही है कैर फिलाल यह बात आई गई हो गई उसकी शादी के दो दिन बाद ही जब मैं उसके कमरे में किसी काम के लिए गई तो वह उस वक्त कमरे में नहीं थी तभी अचानक से मेरी नजर उन दोनों थेलों पर गई जो कोने में रखे थे मैंने चुपके से उन्हें खोला और देखा कि उसमें फटे पुराने कपड़े हैं मैंने सोचा मेरी देवरानी पागल तो नहीं है वे फटे पुराने कपड़ों को अपने साथ क्यों लेकर आई है तभी मेरी सास ने मुझे आवास दी और मैं कमरे से बहार आ गई मेरी सास चिला कर बोल रही थी अरे भूँ आज तुने खाने के लिए रोटिया नहीं बनाई क्या मैंने बोला बनाई हूं माजी मैंने तो आज तुने कहां चुपा कर रख दिया मुझे बहुत तेज भूक लगी थी और तुम्हें आसपास नहीं देखी तो मैं खुद खाना निकालने के लिए चरी गई पर मुझे कहीं भी रोटिया नहीं मिली ये सब सुनकर मैं बिल्कुल आवाज रह गई मैं खुद कीचन में गई सचमच मैंने जिस बरतन में रोटिया रखी थी वे पूरी की पूरी खाली थी हम दोनों का सोर सुनकर मेरी देवरानी और मेरी नन दोनों वहां पर आ गई और बोली हमें बहुत भूग लगी थी हमने सब रोटिया खाली मैंने बोला क्या इतनी सारी रोटिया तुम दोनों ने मिलकर खाली मेरा तो मूँ खुला का खुला रह गया मेरी तो समझ में ही नहीं आ रहा था कि सिर्फ ये दोनों मिलकर पूरे परिवार की रोटिया अकेले कैसे खा सकती है खैर जो भी था मैंने नोकर से बोलकर फिर से सभी के लिए रोटिया बनवाई वैसे मेरी देवरानी बहुत अच्छे सभाव की थी वै हर काम में मेरी मदद भी किया करती थी वै मुझे अपनी बड़ी वहन के समान समझती थी और मुझे इज़त भी दिया करती थी पर कभी कभी उसका वैवार मुझे सक करने पर मजबूर कर देता था वै बहार तो कोई काम बता कर जाती पर जब वै वापस लोटती तो उसके हाथ में वही दोनों पुराने थैले होते और कई बार मैंने गोर किया था कि वै जाते समय भी कई बार उन थैलों को अपने साथ ले कर जाती थी इधर मेरी नन सवरा का वैवार आज कल कुछ अलग ही लगता था आज फिर से जब मैं छट पर किसी काम से गई तो मुझे सीडिया चड़ते हुए ऐसे लगा कि सवरा आज पर किसी से फोन पर बात कर रही है मैं थोड़ा और उपर गई तो मुझे सुनाई पड़ा कि तुम चिंता मत करो मैं तभी समान लेकर समय से आ जाऊंगी उसकी यह सारी बाते जाने वाली है अभी तो उसकी कोलिज की चुटिया भी चल रही है यह सब सुनकर तो मेरा दिमा की खराब हो गया और मेरी धड़कन भी तेज हो गई मैंने यह बात अपने पती को बतलाई तो उन्होंने बोला तुम थोड़ा घर पर ध्यान रखा करो वैसे सवरा ऐसी वैसी लड़की नहीं है लेकिन फिर भी बच्चे कब किसी की बातों में आ जाए कुछ कहा नहीं जा सकता है इसलिए तुम बड़ी होने के नाते इस घर की पूरी जिम्मेदारी अच्चे से निभाय करो मैं तो पूरे दिन ओपिस में रहता हूँ मैं क्या क्या देखूंगा मैंने बोला ठीक है मैं पूरा ध्यान रखने की कोशिस करूंगी उसके बाद मैं अपने कमरे से निकल कर बाहर आ गई तो देखा मेरे देवरानी और नन दोनों कहीं बाहर से आ रही है कि दिन सवरा सिर्फ हेर कट के लिए गई थी पर आज उसे वैक्स करवाना था मैंने बोला अच्छा तभी अचानक मेरी नजर उनके हाथ पर गई दोनों ने वही थैला अपने हाथ में पगड़के रखी है जो मेरी देवरानी अपने माईके से लाई थी तभी मेरी बेटी दोड़ते दोड़ते आई और बोली मम्मी मुझे खाना दीजिये भूग लगी है मैं जल्दी से कीचन में गई और उसके लिए खाना निकालने लगी मैंने दो रोटी प्लेट में रखी और सबजी लेने के लिए पैन का धकन अटाया तो मैं यह देखकर दंग रह गई कि पैन में तो सबजी ही नहीं है जबकि घर में अभी तक किसी ने भी खाना नहीं खाया था मैं तो अपना सर ही पीट ली आखिर मेरे घर में क्या हो रहा था कभी सबजी गायब हो जाती है तो कभी रोटी गायब हो जाती है उपर से सवरा और सीमा दोनों की हरकते भी बड़ी अजीब थी यह सब सोचकर तो मेरा दिमागी खराब हो जा रहा था मैंने इंडारेक्ट रूप से सीमा से पूछा तुमने खाना खा लिया क्या? उसने बोला हाँ दी दी सबजी बहुत अच्छी लगी थी इसलिए मैंने पूरी सबजी खा ले आप लोग के लिए तो बची भी नहीं मैंने फिर से अपना सिर पीट लिया कोई अकेले केवल सिर्फ सबजी कैसे खा सकता था वे भी इतनी सारी क्या उसे पूरी सबजी खाने से पहले हम में से किसी का भी ध्यान नहीं आया मेरे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था ये सबी चीजे मेरी समझ से बाहर की थी इसलिए मैंने सोचा अब मुझे सवरा और सीमा दोनों पर नजर रखनी होगी आज मेरी देवरानी किसी काम से बाजार गई थी जब वह वापस घर लोटी तो वह लंगडा लंगडा कर चल रही थी मैंने उससे पूछा तेरे पैर में क्या हुआ है तो उसने नजरे चुराते हुए बोला कुछ नहीं दी थी थोड़ा पैर में दर्द है उसके बाद वह अपने कमरे में चली गई पर मुझे ताजूब उस वक्त हुआ जब दो घंटे के बाद मेरी नंद कोलिस से वापस आई और वह भी सीमा की तरह लंगडा कर चल रही थी मैंने उससे भी पूछा तो उसने भी मुझे वही जवाब दिया जो सीमा ने दिया अब तो पानी सर के उपर से निकल रहा था मैंने पूछा तुम दोनों सच सच बताओ आखिर क्या बात है मैं इस घर की बड़ी हूँ और मेरे पती ने यह जिम्मेदारी दी है कि मैं पूरी जिम्मेदारी अच्छे से निभाओं कल को उन्हें यह सब बाते पता चलेंगी तो वैं सोचेंगे कि मैं अपनी जिम्मेदारीों से भागती हूँ घर पर ध्यान नहीं दे पाती हूँ मम्मी पापा की भी अब एज हो चुकी है उन्हें तो आदी चीजे दिखाई सुनाई भी नहीं देती वैं घर का कितना ध्यान रखेंगे इसलिए तुम दोनों मुझे सच सच बताओ कि आखिर बात क्या है ऐसा कैसे हो सकता है कि तुम दोनों के पैर में एक ही दिन एक ही समय दर्द हो इसके अलावा कभी कीचन से पूरी रोटिया गायब हो जाती है कभी पूरी की पूरी सबजी ही गायब हो जाती है पूछने पर भी तुम लोग कोई सही जवाब नहीं देती इसके अलावा कभी कभी तुम दोनों की हाथ में वही पुराना थैला होता है जो सीमा अपने माईके से लेकर आई थी आखिर इन सबका चक्कर क्या है दोनों मेरी बाते सुनकर डर के मारे काप रही थी और घबरा रही थी उन्हें तो समझ में ही नहीं आ रहा था कि भावी की बात का हम क्या जवाब दे मेरी नंद ने बोला भावी ऐसी कोई बात नहीं है आप हमें गल्थ समझ रही है मैं भी आज जीद पकड़ कर रखी थी कि मैं आज सच्चाई उगलवा कर ही मानूंगी तब ही मेरी देवरानी बोली दीदी आप मेरे साथ चलिए सारी सच्चाई मैं बताती हूँ उसके बाद हम दोनों गाड़ी से लगबग एक किलोमेटर आगे गए होंगे कि सीमा के कहने पर हमारी गाड़ी एक अनातासरम के बाहर रुकी मैंने सवरा से बोला तुम लोगों ने गाड़ी किस अनातासरम के बाहर क्यो रुक वाई तब ही उन दोनों ने बोला आप आईए तो सही आपको सारी सच्चाई पता चल जाएगी मैं जैसे ही अंदर परवेश की मैंने देखा कि मा की लड़किया वही कपड़े फैने हुए थी जो सीमा अपने माईके से अपने साथ लाई थी मैं देखते ही पैचान गई सीमा ने बोला दीदी मैं शादी से पहले के सारे कपड़े अपने साथ लेकर आई थी ताकि मैं उस गरीब बच्चों में बाट सकू जो मुझे माईके में टाइम नहीं मिला इसलिए मैं उन सब कपड़ों को अपने साथ ही लेकर आ गई थी उसके बाद सहुरा ने बोला भाबी उस दिन जब आफचत पर आई थी तो इसी अनातास्रम से फोन आया था मैं हर महीने टूशन पढ़ाने के बाद जो पैसे कमाती हूँ मैं इसी अनातास्रम में उसका 10% दान करती हूँ मैं दान देने के बाद रसीद लेना भूल गई थी रसीद में यह लोग नाम पता भी लिखते हैं और इसी के लिए उन्हें मुझे रात में फोन किया था फिर उसने आगे बोला सीमा भाबी और मैं दोनों मिलकर इन लोगों की कुछ मदद करती है उस दिन जब रोटी और सबजी गायब हो गई थी उसकी वज़े यह थी कि यहां के बच्चे भुके थे उस दिन इनके खाने पिने का इंतजाम नहीं हो पाया था तो मैं और भाबी एक दिन रोटी लेकर गए थे और एक दिन सबजी जितने लोग भी इस अनातासरम से जुड़ी हैं सबी अपने घर से बना हुआ कुछ नकुछ खाना लेकर आते रहते हैं हमने घर में किसी को इसलिए नहीं बताया कि पता नहीं घर के लोग जान जाएंगे तो हमें यह काम करने देंगे की नहीं देंगे उन दोनों की बाते सुनकर और जानने की कोशिस भी नहीं की थी लेकिन आज सवरा और सीमा की बातों ने मेरी भी आखे खोल दी थी तब ही मैंने दोनों से पूशी कि उस दिन तुम दोनों एक साथ क्यो लंगडा कर चल रही थी तो उस पर सवरा ने बोला भाबी जब हम एक दिन अपने घर से खाना लेकर आ रहे थे तो एक कुत्ता खाने की मैक की वज़े से हमारे पीछे पड़ गया हम दोनों का डर मा देजी से दोड़ पड़ा अचाना हम दोनों का पैर एक बड़े से पत्थर से टकरा गया और हम गिर पड़े गिरने की जिन्द की तो हर कोई जी लेता है पर जिन्द की जीने का सली मजा तो तब है जह किसी औरके लिए कुछ करते हैं और तब हमेंगे उसकी तुलना किसी भोतिक वस्तों से नहीं की जा सकती तो दोस्तो आज की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना